अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे saudi के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी saudi अरबिया में रहते हैं, क्योंकि saudi गवर्नमेंट की तरफ से कुछ नई जानकारी दी गई जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पहली जानकारी सरकारी छुट्टी को लेकर और प्राइवेट छुट्टी को लेकर अपडेट करेंगे। इसके साथ एक नए नियम को लेकर भी अपडेट करेंगे जहां पर आपको अब 500 रियाल का जुर्माना देना पड़ेगा। इसके साथ एक नए प्रतिबंध को लेकर भी अपडेट करेंगे और भी कई अपडेट और सारी अपडेट इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर इस वीडियो को पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आगे हम आपको नए प्रतिबंध को लेकर अपडेट करेंगे और छुट्टी को लेकर भी अपडेट करेंगे। लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि saudi के रियाद पुलिस की तरफ से एक नई अपडेट दी गई है, जहां पर कहा गया है कि saudi अरब के अंदर 15 ऐसे लोगों को अभी गिरफ्तार किया गया है जो एक तरह से नियम का उल्लंघन कर रहे थे। हम आपको बता दें कि यहाँ पर ज़्यादातर लोग निवास कार्य का उल्लंघन करते थे, इसलिए इस तरह के 7 लोगों को अभी saudi अरब में गिरफ्तार किया गया है। आगे रियाद पुलिस की तरफ से कहा गया है कि मिस्र के एक निवासी को भी गिरफ्तार किया गया है जो नकली हज अभियान को बढ़ावा देता था। इसके साथ बिना लाइसेंस वाले एक वेबसाइट चलाता था। तो इन सभी लोगों को अभी गिरफ्तार किया गया है और आगे लोक अभियोजन के लिए भेज दिया गया है। दोस्तों ये लोग दूसरे को धोखा देते थे, नकली हज परमिट जारी करते थे और इसमें ज़्यादातर लोग बांग्लादेशी राष्ट्रीयता के थे। इसके साथ मलयन, अफगानी, म्यांमार, मिस्र के राष्ट्रीयता के भी 4 लोगों को अभी गिरफ्तार किया गया है और आगे अब इन सभी लोगों के खिलाफ जो भी कार्रवाई है स्पष्ट रूप से वो की जाएगी, क्योंकि ये लोग होटल के कमरे के भी धोखाधड़ी में शामिल पाए गए हैं। दोस्तों saudi की अगली अपडेट एक आपके लिए बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है, क्योंकि ये अपडेट saudi के पर्यावरण सुरक्षा विशेष बल की तरफ से है। saudi अरब के अंदर अभी 19 पर्यावरण उल्लंघन को जब्त किया गया है, जिसमें 16 नागरिक शामिल थे। सूडानी राष्ट्रीयता के 3 निवासी थे, जिसमें 478 ऊँटों को चराने का उल्लंघन पाया गया है। मतलब saudi अरब के कई राज्यों में, कई क्षेत्रों में चराई पर प्रतिबंध है और वहां पर एक बोर्ड भी लगाया जाता है। अगर आप एक बोर्ड के अंदर जाते हो तो वहां पर क्या होता है कि 500 रियाल का आपके ऊपर जुर्माना लगाया जाएगा। दोस्तों इस वीडियो के बाद हम आपको बताएंगे नए प्रतिबंध को लेकर क्या अपडेट saudi गवर्नमेंट की तरफ से दिया गया है। तो saudi में अभी 4 दिन के लिए जो छुट्टी है उसका आदेश दिया गया है। मतलब अराफात में खड़े होने के दिन से शुरू होकर धूल हिज्जा के शुक्रवार नौवें दिन, मतलब उसी महीने के 12 तारीख तक अभी गैर लाभकारी क्षेत्र को ईद अल अधा की छुट्टी दी गई है। मतलब अगर टोटल यहाँ पर बात करें तो saudi के सामाजिक विकास मंत्रालय की तरफ से 4 दिन के लिए छुट्टी दिया गया है। दोस्तों saudi की अगली अपडेट एक नए प्रतिबंध को लेकर है और ये अपडेट saudi के यातायात विभाग की तरफ से कहा गया है कि साइन नहीं दिखाने पर आपको 500 रियाल का जुर्माना देना होगा। इसके साथ अगर आप डिलीवरी करते हो या कोई भी वाहन चलाते हो तो ऐसे में आप धूम्रपान ना करें, क्योंकि इस पर अभी अभी प्रतिबंध जारी किया गया है saudi के यातायात विभाग की तरफ से।